इन दो जैसे आफ देख रहे हैं कि ना तो hand sanitizer मिल रहा है और नहीं disinfectant spray अविलेवल हैं आज मैं आपको वो तीन homemade disinfectant spray बताने जा रही हूं जो CDC ने recommend करे हैं US Center for Disease Control यानि CDC द्वारा बताए गई वो तीन तरीके जिनसे हम सिर्फ bacteria यह नहीं viruses को भी मार सकते हैं जनरल जो भी हम disinfectant spray बनाते हैं उनका virus पे कोई असर नहीं होता घर के सभी वो चीजे जिनको हम अकसर छूते रहते हैं जैसे की door knob, table surface, high dining chair, kitchen counter, handle, सभी तरीके के नल, light switch buttons, TV के remote, mobile, doorbell button इनी सब high touch surfaces को हम बहुती आसानी से disinfectant spray से बिलकुल sanitize कर सकते हैं और यह homemade disinfectant spray बहुती सस्ते में आसानी से आप घर में ही बना सकते हैं एकदम effective तो चलिए शिरू करते हैं Hi everyone, मैं हूँ पारूल Cook with Parul में आपका बहुत-बहुत स्वागत है homemade disinfectant spray आज में तीन तरीके से बताने वाली ही हूँ तो सबसे पहले हम लेंगे एक बोल और बोल में हम लेंगे एक कप पानी अब जो यहाँ पानी लेंगे या तो आप उबला हुआ पानी धंडा करके लें या फिर आप mineral water लें या आरो का पानी लें अब इसमें हम लेंगे hydrogen peroxide इसकी अगर मैं कीमत देखूं तो बीस रुपे का यह आता है और बहुत ही एजीली किसी भी chemistry पे जाईए और आप बोली hydrogen peroxide solution 3% वाला निकाल दे तो वह आपको दे देगा तो यह हम लेंगे एक चोथाई का hydrogen peroxide solution बहुत ही बढ़ी है disinfectant होता है मानके चलिए लत्मक चार से पांच बड़े चममाच और जो hydrogen peroxide हमें डाल रहे हैं वह हमें 3% वाला चाहिए तो लीजिए बन गया आपका चुटकियों में एकदम effective CDC द्वारा प्रमारित बहुती बढ़िया disinfectant spray बस अब आप लीजे एक spray bottle कोई भी परानी bottle लीजे या इस तर नहां से हम इसको लेविल कर लेंगे तो लीजे हमारी homemade disinfectant spray है बिलकुल दैयार अब आप किसी भी तरीके का hard surface जैसे की kitchen counters हुए दरवाजे हुए घर के जिने सभी लोग चूते हैं उनके handles हुए toilet seats हो गए सभी तरीके के नल हो गए घर के आपकी dining table, dining table की chair सभी आप इससे clean कर स करते हैं जब भी कोई electric चीज इससे clean करें तब आप उसमे डारेक्ट बिलकुल नए इस परे करें बटन वगरा के लिए आप पहले एक कपड़े पर या वाइप पर इस तरह डाले और उसके बाद ही आप सारे electric switches वगरा clean करें और इस तरह से spray करने के बाद आप एक वाइप से इसको पोच सकते हैं disinfectant spray को लगबग तीन से पाच मिनट के लिए इसी तरह छोड़ना होगा जिससे कि वो अपना काम कर सके हम एक चीज आपको और बताना चाहूंगे कि sanitizer और disinfectant spray में अंतर होता है sanitizer ती से साथ सेकिंड में virus और germs को किल करता है और disinfectant spray लगबग तीन मिनट से दस मिनट तक भी ले लेता है तो यह हो गई हमारी hydrogen peroxide based homemade disinfectant spray तो चलिए अब next बनाते हैं यह आप लीजे वोल और इसको हम वराएंगे bleach based disinfectant spray simple से घर के bleaching agent यानि liquid bleach या powder bleach से कभी भी तयार कर सकते हैं एक दम सस्ते में अब सबसे पहले हम लेंगे एक चौथाई कप यानि चार से पाच बड़े चमच regular chlorine bleach जो हम सभी घर में भी यूज करते हैं बहुत से कामों के लिए अगर आपको liquid bleach ना अबेलेबिल हो यह देखिए इस तरीके का आपको powder bleach मिल जाएगा इस पर भी लिखा हुआ है disinfectant, sanitizers, deodorizes, bleaches इसलिए आपको big bazaar, online कहीं भी यह 15-20 रुपे में पाउश पूरा मिल जाता है तो आप दोनों में से कोई भी bleach ले सकते हैं मैं यह liquid bleach ले रही हूँ लगबग एक चौथाई कप इसमें हम डालेंगे एक लीटर पानी पानी आपको या तो बॉयल करके थंडा करके लेना है य यह ध्यान रखना है अगर आपको किसी भी प्रकार की हातों में कोई सी तरीकी के ऐलर्जी या परिशानी है तो आप इसको gloves pen के यूज़ करें क्लोरीन भीज को हम सोडियम हाइपो क्लोराइड भी बोलते हैं और यह लीजे हमारी क्लोरीन बेस्ट होम मेट डिसिंफेक्टेंट इस्प्रे है बिलकुल तयार है ना एकदम सस्ती वाली और बिलकुल बढ़िया क्योंकि यह सब ही जो वे तीनों प्रोसेस आपको बता रही में वह जैनरल परपस के लिए ठीक है यानि इसंप्ल बेक्टरीय ठीक है लेकिन वह वाइरस पे बिलकुल काम नहीं करते हैं लेकिन वाइरस के लिए यहीं इफेक्टिव हैं ब्लीच वेज़ दिसंफेक्टेंट को किसी भी सरफेस पर लगबत पांच मिनट के लिए आप इ इस disinfectant spray से clean कर रहे हैं, तो पाँच मनट छोड़ने के बाद हलकी गरम पानी से उसको बाइप कर दे, अब मैं next जो बना रही हूँ वो है alcohol based disinfectant spray, बिलकुल market style और इसमें आपका घर deodorize भी होगा, बिलकुल powerful हमारा disinfectant spray तैयार होगा, तो इसके लिए मैं यहां ले रही हूँ, ती hydrogen peroxide बहुती बढ़िया disinfectant है, तो लगबग यह हम तीन बड़े चमच ले ले लेंगे, और अब इसमें हम डालेंगे isopropyl alcohol जैसे हम rubbing alcohol भी बोलते हैं, यह बिलकुल भी spirit नहीं है, क्योंकि spirit poisonous होती है, अगर आप spirit की bottle के पीछे भी देखे, तीन इंफ्लेविल साइन होते हैं, और इसमें poison भी लिखा रहता है, इसमें कभी भी ना तो hand sanitizer के लिए यूज होती है, और ना ही किसी भी तरीके की disinfectant spray में यूज होती है, आप चाहें तो इसके लिए सर्च भी कर सकते हैं, और ना ही हमें किसी भी प्रकार का यह ना denatured alcohol ना ही spread, rubbing alcohol ही हमें यहां पर चाहिए हो के लिए recommend किया जाता है, वो isopropyl alcohol ही किया जाता है, और वो हमें चाहिए होगा 70% से एवब यानि की 70% से ऊपर वाला वही वायरस को किल करता है, तो 70% to 99% के बीच का आप को भी ले सकते हैं, इसमें मैं आप डाल रहे हूं हो 10 drop essential oil की जैसे lavender oil, eucalyptus oil, tea tree oil, orange oil, या clove यानि ल इसके बगएर भी आप इसे तयार कर सकते हैं, साथ के साथ जहां भी यूज़ करेंगे, बहुत ही बढ़िया खुश्बू आईगी, मैंने यूज़ किया है lavender, सभी चीदों के online पर्चेस कर सकते हैं, अच्छे से कर देंगे mix, और इसको भी एक spray bottle में हम भार करके रख लेंग तो हमारा alcohol waste disinfectant spray है, बिलकुल तयार, powerful, effective, non-toxic, deodorize, fight mode and mild you, तो ये भी हमारा ready है, जब भी आप किसी भी चीज़ को wipe या spray करें, इस्प्रे या wipe करने के बाद 30 सेकिंड तक उसको इसी तरह रहने दे, उसी के बाद उसको clean करें, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छी प्य तो अब virus bacteria germs की चुटी घर में बनाईए और सभी चीज़ों को disinfect कीजे, sanitize कीजे, इन homemade spray से, अब market से भी कोई भी सामाना पगर लेकर आ रहे हैं, इन वसे किसी भी disinfectant spray से उसको disinfect किया जा सकता है, जितने भी घर के hard surfaces हैं, non-porous surfaces हैं, जैसे कि कोई भी घर की चाबी वगरा, handles, doors, किसी भी तरीके के toilet के seats, भी remote, mobile, switches, सब आप इससे disinfect कर सकते हैं, तच मानिये friends, आपने बहुत से वीडियो disinfectant spray के इन दोनों देखे होंगे, सब विनेगर यानि सिर्के से बता रहे हैं, वो general bacteria के लिए है, effective, virus के लिए बिलकुल effective नहीं है, चाहें तो आप सर्च भी कर सकते हैं अगर आपके घर में महेंगे वाले ग्रेनाइटी या किसी अलग तरीके की marbles लगी हुई हैं, तो आप उनको simple गरम पानी में dish gel थोड़ा से डाल करके उससे पूरा pipe करें, आपका जो kitchen counter है, यानि platform है, सारा ही germ free हो जाएगा, तो आप भी घर में homemade disinfectant spray बनाईए, घर में तो अमीद करती हो कि ये homemade powerful disinfectant spray आपको तीन तरीके के बहुत पसंद आये होंगे, मैं आज आपके साथ hand sanitizer की इतनी effective recipe शेयर करने जा रहे ही, तो चलिए शुरू करते हैं, homemade effective hand sanitizer बनाने के लिए, यहां मैंने लिया है एक bowl, और सबसे जो जरूरी चीज़े है hand sanitizer बनाने के लिए, वो है IPA, यानि isopropyl alcohol, अब यहां पर जो हमें rubbing alcohol, यानि isopropyl alcohol जो चाहिए, वो हमें चाहिए होगा 99% वाला, यानि उसमें इतने alcohol की मत्रा हो नहीं चाहिए, जो WHO recommended है, 30% से उपर, तो रविंग alcohol में ले रही हूँ, पूरा एक cup, aloe vera gel, किसी भी brand की आप aloe vera gel यूज कर सकते हैं, तो यह हमें चाहिए होगी पूरी आधा cup, अब इसमें मैं डाल रही हूँ, essential oil, इसको डालना बिल्कुल आप्शनल है, यह मैं लगबग पंदरे ड्रॉप के करी वो बढ़िया से मिक्स तभी होंगे, जब आप उसे बढ़िया से फेट लेंगे, अब आप लीजे कोई भी परानी बॉटल और इस तरह की कोन और उसमें हम भर लेंगे, हमारे होम मेट हैंट सेनिटाइजर की बॉटल हो गई है, इसी तरह हम और भी बॉटल में भर लेंगे जितनी कॉटिटी मैंने ले थी आप देख सकते हैं, आसानी से मेरी इस साइज की पार्च बॉटल तैयार हो गई है, यह थोड़ी बड़ी है, अगर मैं यह साइज लो, सिक्स बॉटल आप हैंट सैनिटाइजर की तैयार कर सकते हैं, अब मैं आपको बता रही हूँ एक और दूसरे तरीके में आप लें आदा कप रविंग एलकोहल यानि आइसो प्रोपाइल एलकोहल, अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चमच गिलिसरीन, बहुत एजली मार्केट में मिल जाती है, गिलिसरीन यह भी आपके हाथों को नरम मुलाइम बनाएगी, तो मैं यह डाल तो अब आपके पास यह दोरों ही चोईस है, तो इसको भी मैं भर लिया और गिलिसरीन वाला है हैंड सैनिटाइजर, तो यह लीजे, एक मिलिट में तयार हमारे होम में हैंड सैनिटाइजर, अब बजार के सैनिटाइजर की छुट्टी, अब आप घर में बनाईए यही है सबसे सही हैंड सैनिटाइजर, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो प्लीज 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 लाइक जरूर कीजिए, सभी फैमिली फ्रेंट शुट्र साइट्स पर शेयर करें, और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और इसी तरह अपना प्य यार मुझे इंस्टाग्राम, फेस्बुक, टिक टॉक लाइकी पर भी जरूर दें, थैंकियो फॉर वाचिंग, कोक विद पारूल, जय हिंद, जय भारत